हेलो एवरीवन, मैं ज्योति शर्मा आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ ये वीडियो लेकर आई हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है Lyric वर्सेस Ode। तो Lyric aur ode में हम अंतर जानें उससे पहले जान लेते हैं कि Lyric क्या है, थोड़ा सा ध्यान दे लेते हैं कि Lyric क्या है, फिर उसके बाद देखेंगे कि ode क्या है और फिर उसके डिफरेंस को हम देखेंगे। तो Lyric क्या है? Lyric एक शॉर्ट और म्यूजिकल क्वालिटी वाली poem है। ये भी एक Poetic Form है, poem की ही एक फॉर्म है, लेकिन थोड़ी छोटी है और कैसी है, म्यूजिकल क्वालिटी वाली है। फिर सिंपल भी होती है, थोड़ी सब्जेक्टिव भी होती है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है उसमें क्या है कि पोइट जो है वो स्पीकर, मतलब यहाँ पे सब्जेक्टिव है, तो मान लीजिए एक पोइट खुद अपनी बात को या फिर किसी भी स्पीकर की पर्सनल थॉट को और फीलिंग को हमारे सामने रख रहा है। लेकिन ode की अगर हम बात करें तो ode क्या है? Ode भी poem की एक फॉर्म है जिसमें किसी भी पर्सन, कोई भी पर्सन हो गया, कोई भी प्लेस हो गया, कोई भी एनिमल हो गया, मतलब कोई भी ओकेजन हो गया, कोई पक्षी हो गया, उनकी प्रेज में, यानी प्रेज के अंदर लिखी जाती है, प्रेज के अंदर लिखी जाती है ode. किसी की भी प्रेज हो सकती है वो, जैसे मान लीजिए कोई युद्ध पे विजय प्राप्त करके आया कोई राजा, तो उस युद्ध का वर्णन अगर वो लिख रहे हैं तो उसकी मतलब बड़ाई करते हुए, उसकी विक्ट्री को सेलिब्रेट करते हुए लिखी जाएगी, तो वो होगी हमारी ode. तो ये देखिए ode और lyric के बारे में आपने जान लिया। अब हम जानते हैं डिफरेंस इन दोनों के बीच में, तो स्टेप बाय स्टेप देखते हैं डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले बात करेंगे स्ट्रक्चर की। तो स्ट्रक्चर क्या है? Lyric का जो स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर यानी संरचना, कैसे इसको रचा गया है, किस स्ट्रक्चर में इसको लिखा गया है। Lyric जो है वो छोटी होती है, इनफॉर्मल होती है, है ना, छोटी होगी, इनफॉर्मल होगी। लेकिन ode जो है वो छोटी या बड़ी दोनों तरह की हो सकती है। लेकिन यूजुअली इसका जो स्ट्रक्चर है वो ऐसे माना जाता है कि यूजुअली तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है। इसमें तीन पार्ट्स के जो नाम है वो है स्ट्रोफे, एंटीस्ट्रोफे एंड इपोड। जो स्ट्रोफे है वो ode का इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है। जैसे मान लो किसी की प्रेज में लिखी जाती है तो वो इंट्रोडक्टरी पार्ट है। उसके बाद में जो सेकंड जो इसका आता है ना पार्ट, उसको बोलते हैं एंटीस्ट्रोफे। इसके अंदर क्या होता है, जो इंट्रोडक्शन दिया गया है उसको थोड़ा सा एलोबरेट किया जाता है, यानी थोड़ा डिस्क्रिप्शन के साथ लिखा जाता है। उसके बाद में थर्ड जो इसका पार्ट आ-, पार्ट आता है वो है इपोडे, और वो होता है एक कंक्लूडिंग पार्ट, यानी यहाँ कंक्लूजन दे दिया जाता है। अब बारी आती है दोनों के थीम में क्या फर्क है। Lyric का थीम क्या होता है, ode का थीम क्या होता है। देखिए जो Lyric है वो पर्सनल इमोशंस और पर्सनल फीलिंग्स पे लिखी जाती है, यानी पोइट जो होगा वो या तो खुद के अपने इमोशंस या खुद के फीलिंग्स को लिखेगा, या स्पीकर जो poem के अंदर उसने कोई एक स्पीकर रखा होगा वो अपने इमोशंस को और फीलिंग्स को शेयर कर रहा होगा। लेकिन ode में क्या होता है, ode के अंदर किसी चीज़ की प्रेज की जाती है या फिर उसे सेलिब्रेट की करते हुए दिखाया जाता है। प्रेज जैसे ode on a Grecian urn है, उसमें ग्रेशियन अर्न एक ऐसी वस्तु है, ग्रीक, ग्रीक एक कलात्मक कृति है ग्रीक की, ग्रेशियन अर्न, उसके ऊपर उसकी तारीफ में लिखी है वो ग्रेशियन अर्न जो है, तो वो ode है।
अब अगर हम बात करें टोन की, तो जो टोन है वो क्या रहेगी? टोन lyric के अंदर पर्सनल होती है और एक्सप्रेसिव होती है, क्योंकि अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर रहे होते हैं तो पर्सनल होती है और एक्सप्रेसिव होती है। लेकिन ode कैसी होती है? ode फॉर्मल होगी और सेलिब्रेटरी होगी, यानी सेलिब्रेशन की टोन में लिखी जाती है। अब हम बात करते हैं राइम स्कीम की। तो राइम स्कीम की अगर बात करेंगे तो lyric जो है गीत है, गाया जाता है जिसको, जिसमें एक लय होती है। तो यहाँ lyric की अगर बात करें तो हमेशा वो राइम में ही लिखी जाती है, मतलब यूजुअली वो राइम में ही लिखी जाती है। बट अगर ode की बात करें तो ode राइम में हो भी सकती है और नहीं भी होती, ठीक है। उसके बाद में मीटर की बात कर लेते हैं हम। मीटर की अगर बात करते हैं ना तो lyric के अंदर मीटर का रेगुलर होना ज़रूरी नहीं है। हो सकता है वो मीटर में उसका रेगुलर भी हो, हो सकता है मीटर रेगुलर ना भी हो, लेकिन ode जो है, ode एक रेगुलर मीटर को फॉलो करती है, ठीक है। तो ये इन दोनों के बेसिक डिफरेंसेस थे। आई होप आप दोनों, आप लोगों को इन दोनों के डिफरेंसेस अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.